Welcome my YouTube family, कैसे हैं आप सब। आज मैं बनाने लगी थी एक मीठा आप लोगों के लिए और आप लोगों के साथ मुझे शेयर करना था, क्योंकि हमारा चैनल में हमने हर वो चीज़ शेयर करनी है जो हमारे शौक़ होते हैं, करके हमें अच्छा लगता है। और लगी थी केक बनाना था मैंने, वो भी बगैर अंडों के, चूल्हे पे बनाना था, तो मुझे था कि मैं आपके साथ शेयर करूँ। I hope आपको अच्छा लगेगा। तो चीज़ें इकट्ठे करने के साथ साथ मैंने सोचा कि अपनी वीडियो को भी स्टार्ट करते हैं, रिकॉर्ड करना शुरू करते हैं। अभी मैं आपके सामने सारी तैयारी के साथ आती हूँ। तो जी we are back. ये हमारे इंग्रेडिएंट्स हैं जिनकी डिटेल्स मैं आपको साथ साथ बताती जाऊंगी। सबसे पहले हमें चाहिए ऑयल और फिर चाहिए होगा दही। दोनों हमें one third one third cup चाहिए और दोनों हम बाउल में डालेंगे वन बाय वन करके। अच्छा, इसमें सबसे पहले बस ख्याल कर आपने जो चीज़ रखनी है कि आपने जो ऑयल लेना है ना वो स्मेल वाला नहीं होना चाहिए। उस मतलब जैसे सरसों के तेल की एक स्मेल होती है या कोकोनट के तेल की स्मेल होती है, वो स्मेल वाला नहीं होना चाहिए। आप, मैंने यहाँ पे Cooking Oil यूज़ किया, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। दही मैंने घर का जमा हुआ यूज़ किया है। आपके लिए जो चीज़ ईजीली अवेलेबल है आप वो वन थर्ड cup चाहे बाज़ार का है या घर का है वो यूज़ करें। अब हम डाल देंगे इसमें आधा cup पिसी हुई चीनी, चाहे आप caster Sugar जैसे बाज़ार से मिलती है वो यूज़ कर लें या घर में भी पीस लें, वो भी जैसे बिल्कुल बिल्कुल सही रहती है। अच्छा, इसके बाद इसको मिक्स कर देना। आज के केक की जो ख़ास बात है, इसमें हम अंडे यूज़ नहीं करें और इसमें हम oven भी यूज़ नहीं करें। इसको हम बना रहे हैं चूल्हे पर, pateelay या कढ़ाई कोई भी चीज़ आप यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे maida और maida में हम baking powder और baking soda दोनों डाल देंगे। क्वांटिटीज़ मैंने साथ साथ जो है ना इसमें मेंशन कर दी हैं स्क्रीन पे, और उन, उसको फिर छान के हमने इसके अंदर डालें। इसको आराम आराम से मिक्स करते जाएंगे अब, क्योंकि अब इसमें ड्राई कंटेंट ज़्यादा है तो थोड़ा सा इसमें जो है ना टाइम लगता है मिक्स होने में। तो अब हम ले लेंगे पौना cup दूध और वो हम इसमें डालते जाएंगे थोड़ा थोड़ा करके, पोर्शंस में दो तीन पोर्शंस करके ना, तो वो इसमें डालेंगे और मिक्स करते जाएंगे। अच्छा, हम इसमें ना अंडों का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करेंगे और ये आ, उन लोगों के लिए बहुत आ, बेहतरीन recipe है जिनको अंडों से एलर्जी होती है या वो किसी भी वजह से अंडों को अवॉइड करना चाह रहे हैं, तो ये वो लाजमी ट्राई करें। अच्छा, आप ये देखें, ये कंसिस्टेंसी है इसकी, मतलब बहुत थिक नहीं होगा ये, जैसे केक्स का बहुत गाढ़ा वाला मिक्सचर बनता है, बैटर बनता है, लेकिन इसकी कंसिस्टेंसी ये ऐसे ही है, ज़रा लिक्विडी लिक्विडी रनिंग कंसिस्टेंसी है इसकी, लाइक this, ये आपके सामने है। अच्छा, अब मैंने ये कढ़ाई चूल्हे पे रख दी है, इसको कवर कर करके, तो आपने जो भी बर्तन यूज़ करना है, pateela या कढ़ाई, वो आपने चूल्हे पे रख देनी है और वो उसके हिसाब की मैंने डिश ले ली है। इतनी देर में, जितनी देर में वो गर्म होगा, मैं इसको ग्रीस कर लूँगी, ऑयल कर लूँगी, इसको रेडी करूँगी। मैंने इसको अच्छे से ग्रीस कर लिया, ऑयल लगा लिया सब तरफ से, और अब मैं इसमें बैटर डाल दूँगी। जब सारा बैटर इसमें डाल के मैं इसको टैप टैप कर लूँगी। दो रीज़न्स हैं, एक तो ये कि इसमें एयर पॉकेट्स बन जाती हैं, तो वो जब हम टैप टैप करते हैं तो बबल बर्स्ट हो जाते हैं और वो एयर बाहर आ जाते हैं। दूसरा, इसका एजेस पे जब ऑयल जमा हो जाता है तो फिर सही नीट एजेस नहीं बनते हैं अगर हम इसको टैप टैप ना करें। टैप टैप करने से ही होता है कि जो ऑयल होता है कॉर्नर्स में जमा हुआ वो ऊपर को आ जाता है और बैटर को जगह मिल जाती है सही से अपने राउंड एजेस को पूरा होने में। इतनी देर में यहाँ पे कढ़ाई हमारी सारी गर्म हो चुकी है अच्छे से और इसमें मैंने पानी डाल दिया। पानी इतना डालना है कि जो कि हमारे डिश को ना टच हो, डिश से नीचे नीचे ही रहे। और फिर ये मैंने अंदर रख दिया, स्टैंड के ऊपर रख दिया और इसको मैंने कवर कर देना है।
इस रेसिपी की मेन ट्विस्ट है Rabrri. अब हम वो तैयार करने लगे हैं। उसके लिए हमें चाहिए दूध एक लीटर, उसको हमने चूल्हे पे रख दिया है और उसको हमने पकाना है। दूसरी तरफ हमने ले लिया है वार्म milk थ्री टेबल स्पून, उसमें कुछ हमने ज़ाफ़रान डाल दिया है थोड़ा सा और उसको भिगो के रख देना है कुछ देर के लिए। उतनी देर में हमने यहाँ पे आ गए हैं वापस दूध की तरफ। दूध में हमने डाल देने हैं चीनी, बहुत ज़्यादा चीनी हम नहीं जो है वो डालेंगे वरना बहुत मीठा हो जाएगा क्योंकि केक में ऑलरेडी मीठा है। तो इसमें मैंने साढ़े तीन टेबल स्पून डाला है, बस इतना साढ़े तीन से चार table spoon is more than enough, बाकी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। इसको साथ साथ हम हिलाते रहेंगे और साथ में हमने ये सब्ज़ इलायची जो है उसका पाउडर इसमें डाल दिया है और इसको फिर हिलाते रहेंगे। क्वांटिटीज़ मैं साथ साथ आपको मेंशन करी जा रही हूँ ताकि कोई चीज़ आपकी मिस ना हो। अगर मैं भी बताते बताते कुछ मिस कर दूँ क्वांटिटी तो वो आपको सामने मिल जाए। अब हमने इसमें डाल दिया है ये ज़ाफ़रान वाला दूध और इसको पकाते रहना है। इतनी देर पकाना है कि इसकी क्वांटिटी बिल्कुल जो है ना तकरीबन पीछे फोर्टी परसेंट रह जाएगी और सिक्सटी परसेंट हम दूध इसका जो है पका पका के खुशक करेंगे। दूध का रंग बदल चुका है करने की वजह से भी और ज़ाफ़रान की वजह से ये बिल्कुल रेडी है स्टेज पे। यहाँ पे हमारा केक भी रेडी है। फोर्टी फाइव मिनट्स में मेरा रेडी हुआ है, लेकिन आधे घंटे बाद से आपने इसको चेक करना शुरू करना है क्योंकि हर एक के पैन का साइज़, बर्तन का साइज़, जो डिश का साइज़ यूज़ करते हैं, आंच का, तो वो डिफरेंट हो जाता है, तो कम ज़्यादा हो सकता है। तो आपने लाजमी बीच में जब तीस पैंतीस मिनट हो जाए केक को चूल्हे पे रखे हुए तो आप लाजमी इसको चेक करें। तो ये अब हम, मैंने उठा के रख दिया है इधर शेल्फ़ पे। आप ये देख सकते हैं कि ये अपने डिश के साइड से भी बिल्कुल सेपरेट हो चुका है। ये इस कदर सॉफ्ट सॉफ्ट और नरम, बहुत मज़े का बाउंसी किस्म का इसका जो बना है ना ये sponge बहुत सॉफ्ट है। आप आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अब इसमें फोर्क की मदद से हम इसको प्रेक प्रेक कर लेंगे। प्रेक करने का मकसद ये है कि इसमें हमने Rabrri डालनी है तो Rabrri की जो एक वो मॉइस्टनेस और फ्लेवर है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो पूरे के पूरे केक में, कहीं किसी एक जगह पे वो ड्राई ना रह जाए और कहीं एक जगह पे वो ज़्यादा नरम या सौगी ना हो जाए। तो सारे केक में वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए और उसका फ्लेवर भी आना चाहिए। यहाँ पे हमारी Rabrri जो है ना इस वक्त नीम गर्म है और इसको नीम गर्म को ही हमने इसके ऊपर डालना है। इसको मैंने हिला लिया ये ताकि सब तरफ चा, चारों साइडों पे और नीचे भी ये अच्छे से चला जाए सारे का सारे ये Rabrri जो है। आप ये देखें कि नीचे अगर आपको नज़र आ रहा है कि किस कदर खूबसूरत लग रहा है साइड से, Rabrri भी नीचे आ रही है और उसका sponge भी नज़र आ रहा है, बहुत खूबसूरत लग रहा है। अच्छा, ये कॉम्बिनेशन ही बहुत मज़े का है ना, Rabrri का साथ केक का बहुत मज़े का, बहुत टेस्टी बनता है। अच्छा, इसके बाद जो आपको कोई भी topping जो आपको पसंद हो आप इसको डेकोरेट कर सकते हैं। फ्रूट्स, नट्स, ड्राई टॉपिंग्स जो होती हैं किसी भी चीज़ से। मैंने इसके लिए बादाम और पिस्ते का जो है वो इंतखाब किया है, चूज़ किए हैं और वो बारीक बारीक काट के मैंने बहुत खूबसूरती से इसको सजा दिया ऊपर से। और मैं इसको ना आपके सामने डिश में से निकाल के और प्लेटर में सेट भी करके दिखाऊंगी और फिर इसको टेस्ट भी करके बताऊंगी कि ये कैसी बनी है। इसके लिए मैंने ना थोड़ी सी Rabrri बचा ली हुई है पहले से और थोड़े से बादाम, पिस्ता वगैरह ये सब चीज़ें थोड़ी थोड़ी बचा के रखी हुई हैं ताकि मैं जब इसको सर्व करूँगी प्लेटर में तो उसको साथ में मैं डेकोरेट करूँगी।
ये जो है बहुत जल्दी केक बनने वाला केक है, जो ये Rabri cake है और बहुत क्विक रेसिपी है ये। अच्छा, मैंने इसमें ये डिश आउट कर दिया। इसके ऊपर मैं ये थोड़ी सी जो rabrri है ये डाल दूँगी, साथ में थोड़े से ये पिस्ता बादाम भी आप डाल देंगे जो साथ में मैंने बचा के रखे हुए थे। जी तो तैयार है मज़ेदार और ख़ूबसूरत Rabri cake. वो कहते हैं ना, you eat with your eyes first, तो यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही मामला है क्योंकि इतना मज़े का इसका प्रेजेंटेशन है और कॉम्बिनेशन भी इसका बहुत खूबसूरत लगता है और बहुत टेस्टफुल केक है ये, बहुत सॉफ्ट। तो आप भी इसको ट्राई करें और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करें कि ये आपको कैसा लगा। फिर मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। Take care, bye bye.